Hello guys, welcome back to our YouTube channel Learn Fashion Design presented by Designerdressbymoumita. आज इस वीडियो में आप सबको केमिकल प्रिंटिंग के मटेरियल्स के बारे में बताने वाली हूँ, जैसे कि block print, stencil print, screen print करने के लिए क्या क्या मटेरियल्स की ज़रूरत होते हैं, इसके बारे में डिटेल्स इंफॉर्मेशन आज आपको मिल जाएगी। तो हम लोग इस तरह के और भी बहुत सारे videos and fashion design related important information इसी चैनल में अपलोड करते रहेंगे, जो कि आपके डिज़ाइन नॉलेज को और भी इम्प्रूव करेगा। तो subscribe our YouTube channel and press the bell icon for notification. तो सबसे पहले मैं कलर के बारे में बताऊंगी, क्योंकि ये कलर ही block print, screen print, stencil print हर तरीके की प्रिंटिंग करने के लिए यूज़ होते हैं। तो इस कलर को कहते हैं acramin colour, इसको pigment colour भी बोला जाते हैं। तो ये प्रिंटिंग करने के लिए रेडी कलर नहीं है, यानी कि इसको आप डायरेक्ट कपड़े के ऊपर यूज़ नहीं कर सकते हो। तो इसको प्रिंट के लिए रेडी करने के लिए इसके साथ पर्टिकुलर रेशियो में कुछ इंग्रेडिएंट्स मिक्स करना पड़ता है। तो ये हम बाद में इन डिटेल्स सिखाएंगे आप सबको। तो मेनली आज कलर के बारे में बता रहे हैं। ये pigment colour बहुत सारे कलर्स में अवेलेबल है, जैसे कि यहाँ पे आप देख रहे हैं ये 12 कलर के एक सेट है। तो चलिए देख लेते हैं इसमें क्या क्या कलर है। तो इसमें है violet colour, deep green colour, red colour, golden yellow colour, navy blue colour, light yellow colour, brown colour, white colour और ये है maroon colour, black colour, orange colour और ये है पिंक कलर। तो इस तरह के कलर की सेट मार्केट में अवेलेबल है। तो आप चाहो तो इस तरह के 12 कलर के सेट खरीद सकते हो और इस तरह के इंडिविजुअली कलर भी खरीद सकते हो। तो इस तरह के इंडिविजुअली 5 टाइप के कलर खरीद के कलर मिक्सिंग प्रोसेस से आप 100 से भी ज़्यादा कलर बना सकते हैं। तो इस मिक्सिंग के भी एक प्रोसेस होता है जो मैं अपकमिंग वीडियो में दिखाऊंगी। तो इसके लिए आपको इस चैनल के सब वीडियो को ध्यान से देखना पड़ेगा।
इस pigment colour आपको कोई भी printing materials के शॉप में मिल जाएगी। ये वजन के हिसाब से सेल होते हैं। एक एक कलर अप्रोक्सीमेटली 60 रुपीज पर 100 ग्राम्स होते हैं और आपको ये ऑनलाइन शॉपिंग साइट में भी मिल जाएगी। अब मैं बताऊंगी Binder के बारे में। कोई भी केमिकल प्रिंटिंग करने के लिए Binder एक इम्पॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है। chemical printing में जब कलर रेडी किया जाते हैं तब कलर फ्यू ड्रॉप्स ही यूज होते हैं। सबसे ज़्यादा रेशियो में Binder ही यूज होते हैं। Binder कपड़े के ऊपर एक पॉलीमर कोटिंग तैयार करता है जो कलर को कपड़े के ऊपर पकड़ के रखने में मदद करता है। ये Binder वाइट कलर के होते हैं और पेस्ट, लिक्विड, डस्ट फॉर्म में भी मिलते हैं। ओरिजिन के हिसाब से Binder टू टाइप के होते हैं। पहला है नेचुरल Binder जो कि नेचुरल सोर्स से मिलते हैं और दूसरा है सिंथेटिक Binder जो केमिकल फॉर्मिंग से बनते हैं। ये सिंथेटिक Binder भी अलग अलग टाइप के होते हैं। जो हम फेविकॉल, फेविगम इस तरह के गम यूज करते हैं वो भी एक सिंथेटिक Binder ही है, बट सब सिंथेटिक Binder फैब्रिक में यूज नहीं होते हैं। फैब्रिक में केमिकल प्रिंटिंग करने के लिए कुछ पर्टिकुलर सिंथेटिक Binder ही यूज होते हैं जो कि फैब्रिक के हिसाब से डिफरेंट टाइप के होते हैं। तो ये है khadi Binder. khadi Binder को डार्क कलर कॉटन फैब्रिक के लिए यूज करते हैं। और ये है व्हाइट Binder, इसको लाइट कलर कॉटन फैब्रिक के लिए यूज करते हैं। और ये है फास्ट फिक्स Binder, इसको dark colour silk, georgette, terry cotton इस तरह के फैब्रिक के लिए यूज करते हैं। और ये Lesar 4000 binder, इसको लाइट कलर सिल्क, जॉर्जेट इस तरह के फैब्रिक के लिए यूज करते हैं। तो कलर के हिसाब से और फैब्रिक के हिसाब से भी Binder अलग अलग होते हैं। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे Binder की यूज़ के according different type of fabric के बारे में बताया। तो अगर आपको फैब्रिक के बारे में डिटेल्स नॉलेज चाहिए तो हमारी चैनल में इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दिए है, आप देख सकते हो।
ये SNL binder है। ये एक वाइट कलर के लिक्विड Binder है, तो इसलिए इसको संभाल के रखना पड़ता है। इस टाइप के सिंथेटिक इमोल्यूशंस pigment colour में मिक्स करने से कलर में एक मेटालिक लुक आते हैं और ये फैब्रिक वॉशिंग और स्कर्टिंग के टाइम फास्टनेस प्रोवाइड करता है।
तो प्रोफेशनल वे में प्रिंटिंग करने के लिए SNL binder बहुत इम्पॉर्टेंट है। तो ये सब Binder के अलावा भी gold paste, silver paste, copper paste binder भी होते हैं। प्रिंट को शाइनिंग करने के लिए इस तरह के Binder यूज़ किया जाते हैं। तो ये Binder आपको केमिकल कलर सेलिंग शॉप में मिल जाएगी और इस Binder के price 140 रुपीज़ से 170 रुपीज़ पर किलोग्राम होते हैं और मैक्सिमम शॉप में ये हाफ किलो के नीचे नहीं सेल करते हैं, तो मिनिमम आपको ये हाफ किलो लेना पड़ेगा। और ये आप ऑनलाइन शॉपिंग साइट से भी खरीद सकते हो, वहाँ पे भी मिल जाएगा। तो ये है फिक्सर। फैब्रिक में कलर को फिक्स करने के लिए और कलर के ड्यूरेबिलिटी के लिए फिक्सर यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी है। कलर और Binder के साथ फ्यू ड्रॉप्स फिक्सर यूज़ करना पड़ता है। इसके भी एक रेशियो है जो हम आगे चल के सब कुछ बताएंगे, इसके लिए आपको सब वीडियो ध्यान से देखना पड़ेगा। तो ये फिक्सर के price 40 रुपीज़ से 60 रुपीज़ पर 100 ग्राम्स होता है। ये इंडिविजुअली भी आप खरीद सकते हो और आप ऑनलाइन शॉपिंग साइट में कलर, Binder और फिक्सर के कॉम्बो किट होते हैं, उसको भी आप खरीद सकते हो। तो मैं आपको pigment colour और acramin colour के बारे में बताई, अब मैं आपको बताऊंगी एक्रेलिक कलर के बारे में। तो इसको फैब्रिक कलर भी बोला जाते हैं। तो ये एक रेडी कलर है, यानी कि इसमें कलर, Binder, फिक्सर सब कुछ एडेड होते हैं। आप इसको डायरेक्टली फैब्रिक के ऊपर यूज़ कर सकते हो। और ये है मीडियम। कई बार ऐसा होता है कि बहुत दिन एक्रेलिक कलर घर पे रखने से ये इसके जो थिकनेस होता है ये बढ़ जाते हैं, यानी कि ये जम जाते हैं। तो इसको लिक्विड करने के लिए इस तरह के मीडियम यूज़ किए जाते हैं। तो ये मीडियम भी लिक्विड होता है और वाइट कलर के होता है। तो ये है wooden block. इस टाइप के wooden block से ही block प्रिंट किया जाते हैं। तो ये ब्लॉक हैंड क्राफ्टेड है, इसलिए इसको मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है। ये wooden block को कैसे मेंटेन करते हैं इसके ऊपर एक वीडियो है हमारी इस चैनल पे, अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसके लिंक दे दिए हैं, आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो इस तरह के ब्लॉक आपको आर्ट एंड क्राफ्ट के शॉप में मिल जाएगी। अगर आप ऑनलाइन शॉपिंग साइट से ख़रीदना चाहते हो तो वहाँ पे भी आपको मिल जाएगी। तो इस टाइप के wooden block के बहुत वैरायटीज होते हैं, बहुत डिज़ाइंस होते हैं, आप अपनी पसंद के इस तरह के ब्लॉक खरीद सकते हो। तो इस टाइप के ब्लॉक के price मेनली डिपेंड करता है इसके साइज़ के ऊपर। जैसे कि मैं जो ये सब ब्लॉक खरीदा हूँ तो इस ब्लॉक के price लिए है 10 रुपीस और इसके price है 20 रुपीस और इसके price लिए है 30 रुपीज़। और ये दो ब्लॉक मैं 40 रुपीज़ करके ख़रीदा हूँ। और ये वाला जो ब्लॉक्स है तो इसको मेनली बॉर्डर करने के लिए यूज़ किया जाते हैं और ये साइज़ में भी थोड़ा सा बड़ा है, तो इसके लिए इसका price लिए है 100 रुपीज़। तो ये है स्पॉन्ज। ब्लॉक प्रिंट करने के लिए इस टाइप के स्पॉन्ज बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि ब्लॉक प्रिंट करने के टाइम pigment colour को Binder फिक्सर के साथ मिक्स करने के बाद इसी टाइप के स्पॉन्ज के ऊपर रख के फिर ब्लॉक प्रिंट किया जाता है। तो इसके प्रोसेस में ब्लॉक प्रिंट दिखाने के टाइम आपको दिखाऊंगी। और ये है स्पॉन्ज स्टिक। टेंसिल प्रिंटिंग करने के टाइम इस टाइप के स्पॉन्ज स्टिक को यूज़ करते हैं। तो टेंसिल में कलर करने के लिए इस टाइप के स्पॉन्ज स्टिक को मेनली यूज़ किया जाते हैं। तो ये है टेंसिल। टेंसिल प्रिंटिंग करने के लिए इस तरह के डिज़ाइनर टेंसिल यूज़ किया जाता है। तो इस तरह के डिज़ाइनर टेंसिल आप मार्केट से खरीद सकते हो, आर्ट एंड क्राफ्ट के शॉप में मिल जाएगी। अगर आप चाहो तो इस तरह के टेंसिल आप घर में भी बना सकते हो। तो इसके प्रोसेस मैं अपकमिंग वीडियो में बहुत जल्द आपको दिखाऊंगी। इसके लिए आपको इस चैनल के अपकमिंग हर एक वीडियो को ध्यान से देखना पड़ेगा। तो इसको कहते हैं ट्रेसिंग पेपर। तो इस टाइप के पेपर टेंसिल प्रिंटिंग करने के लिए यूज़ किया जाते हैं। तो टेंसिल प्रिंटिंग जब मैं आपको दिखाऊंगी तब इसके यूजेस बता दूंगी। ये स्क्रीन प्रिंटिंग के स्क्रीन है। इसके design fluid art nylon mesh fabric के ऊपर फोटो इमोलेशन कोटिंग करके बनाया जाते हैं, जो हम आपको बाद में सिखाएंगे। इस टाइप के डिज़ाइन बनाने के लिए जो जो मटेरियल्स की ज़रूरत पड़ता है वो मैं स्क्रीन प्रिंटिंग दिखाने के टाइम आपको डिटेल्स में बताऊंगी। प्रिंटिंग करने के टाइम जब आप इसके ऊपर कलर रख के स्क्वीजिंग करोगे तो इसके ऊपर जिस तरह के डिज़ाइन दिख रहे हैं सेम टू सेम डिज़ाइन आपके फैब्रिक के ऊपर आ जाएगी। तो इसके यूजेस भी बहुत होते हैं। और ये जो स्क्रीन्स है तो ये स्क्रीन प्रिंटिंग के मटेरियल्स जिस शॉप से मिलते हैं वहाँ पे आपको मिल जाएगी। और ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स में भी इस तरह के स्क्रीन सेल होते हैं, तो वहाँ से भी आप खरीद सकते हो। तो इसको कहते हैं स्क्वीज़र। स्क्रीन प्रिंटिंग करने के टाइम इस टाइप के स्क्वीज़र से स्क्रीन के ऊपर स्क्वीजिंग की जाती है। तो स्क्रीन के हिसाब से इसके भी अलग अलग साइज़ होते हैं, तो ये छोटे बड़े हर एक साइज़ में मिलते हैं।
है ड्रॉपर। तो प्रिंटिंग करने के लिए इस तरह के ड्रॉपर यूज़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैं आपको बताई कि प्रिंटिंग करने के लिए कलर और फिक्सर फ्यू ड्रॉप्स ही यूज़ किया जाते हैं। तो अगर आप इस टाइप के ड्रॉपर यूज़ करोगे तो आप एक पर्टिकुलर रेशियो में आप एग्जैक्ट माप के कलर और फिक्सर ले पाओगे। तो ये हैंड ग्लव्स है। प्रिंटिंग करने के टाइम इस टाइप के हैंड ग्लव्स पहनना ज़रूरी है। तो एक बात मैं आपको क्लियरली बताना चाहती हूँ कि ये जो कलर फिक्सर Binder है ये स्किन फ्रेंडली है, इससे आपकी स्किन पे कोई भी रिएक्शन नहीं होगी और ये नॉर्मली साबुन से धोने से ही निकाल जाते हैं, पर फिर भी स्किन के प्रोटेक्शन के लिए इस तरह के हैंड ग्लव्स पहन लेना चाहिए। और कई कई बार तो प्रिंटिंग करने के टाइम एफ्रॉन भी पहन लेना चाहिए ताकि आपकी ड्रेस ख़राब ना हो, इसलिए। तो guys that is for today. तो इस तरह के और भी exclusive वीडियोस एंड इंफॉर्मेशंस के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और कैसी लगी आज के वीडियो ये ज़रूर बताइएगा। वीडियो को अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और केमिकल प्रिंटिंग के बारे में कोई भी क्वेरीज हो, कोई भी सजेशंस हो या कोई भी सवाल हो तो प्लीज़ हमें यूट्यूब में कमेंट करके बताइएगा। Thank you for watching.